किसी भी relationship में अगर गलतियाँ हो रही है और अगर आप उसे सहते चले जाएं तो ज़रूरत से ज़्यादा सह लेना भी उस relationship को बहुत बुरा बना देता है और एक पॉइंट पर आपको ये रियलाइज़ करवा सकता है कि मैंने पहले कोई डिसीजन क्यों नहीं ले लिया, मैंने क्यों इस इंसान को इतना माफ़ कर दिया। एज अ एक्सपर्ट मैंने मैंने एक बात समझी है कि हंड्रेड इज़ अ मिथ, वो सिर्फ उस ग्लोरियस फेज में दिखता है। दरअसल दुनिया में हर relationship फिफ्टी से सेवेंटी में ही है जो चल रहा है। और relationship, अगर आप अपने relationship को फिफ्टी से भी कम रेट कर रहे हो तो फिर शायद वो रिलेशन आपके लिए नहीं है। फिर आप सोच सकते हो वहाँ से कि मुझे यहाँ रहना है या बाहर जाना है। पिछले वही दो तीन डिकेड्स में इंसान ज़्यादा स्मार्ट हुआ है, वो ज़्यादा इन्फॉर्म्ड है, उसे दुनिया भर का ज्ञान आया है, उसके पास पूरा ग्लोबल लेवल का एक्सेस है। आज इतने पॉडकास्ट सुन रहे हैं, इंटरनेट है पूरे चौबीस घंटा हमारे हाथ में, हमको सब कुछ पता है। और इन्हीं दो एक दो दो तीन डिकेड्स में ही relationship की क्वालिटी बर्बाद हुई है। इसका मतलब ये है कि इंटेलिजेंस का relationship से लेना देना तो कतई नहीं है। <laughs>
राइट। सपोज कोई हो गया है, उसका ब्रेकअप हो गया है, तो आजकल तो इतने सारे रेगुलरली होते रहते हैं। So how that person can come out of it, उससे अगर उसे बाहर आना हो, और वो जो रिबाउंड की मिस्टेक्स होती हैं कई लोगों की, just they immediately start searching for other person और फिर वो ओवरलुक कर देते हैं बहुत सारी चीज़ें और फिर अगेन वापस ब्रेकअप में जाते हैं। कई लोगों में ये पैटर्न बना रहता है कि आपके सर्कल में भी आपने शायद कईयों को देखा होगा कि they just keep getting in relationship, और एक टाइम पीरियड भी ज़्यादातर कई बार फिक्स रहता है कि इतने समय रिश्ता चलाएगा फिर ब्रेकअप होगा, फिर रिश्ता फिर ब्रेकअप होगा। So how to handle that rebound tendencies और how to handle the breakup that they go through?
Sir एक बहुत ही बहुत ही बेसिक चीज़ है, वो ये कि आ, जैसे एक छोटा बच्चा रहता है जो आठ दस महीने या साल दो साल का है, मान लीजिए वो यहाँ से चल के जा रहा है और वहाँ पर एक सीढ़ी है और हम हमें लग रहा है कि अगर ये ज़्यादा उधर जाएगा तो वहाँ से गिर सकता है, तो हम उसे यहाँ से आवाज़ दे रहे हैं कि यार उधर नहीं जाना है, गिर जाएगा। पर उस बच्चे को नहीं पता है कि गिरना क्या होता है, तो वो तो जा ही रहा है। हम लास्ट मोमेंट पे जाके उसको रोक लेते हैं।
राइट,
अब हमने उसको गिरने से बचा लिया तो क्या वो ज़िंदगी में कभी सीढ़ी से गिरेगा नहीं? कभी तो ऐसा होगा कि आप नहीं होंगे आसपास या आपने ध्यान नहीं दिया और वो कहीं जाके गिर गया और आप उसे कह रहे हैं मैंने कहा था ना गिर जाएगा। तो नेक्स्ट टाइम कोई बच्चा यहाँ से कहीं जा रहा है और आपने कहा उधर नहीं जाना गिर जाएगा, तो वहीं रुक जाएगा, क्योंकि उसे समझ में आगे गिरना क्या होता है।
राइट,
मान लीजिए वो ये बात मानने से इनकार कर दे कि गिरना क्या होता है, तो फिर वो दोबारा गिरेगा कि नहीं? वो दस बार गिरेगा।
गिरेगा, यस,
तो ईश्वर ने हमको मैच्योर बनाने के या सिखाने के जो तरीके बनाए हैं वो फेलियर्स के थ्रू ही बनाए हैं। इसका आज तक कोई इन्वेंशन नहीं हुई कि बच्चा गिरे बिना ये सीख जाए कि गिरना क्या होता है।
तो जब फेलियर से हमको सीखना ही है तो relationship में भी सीखना चाहिए। वहाँ पर भी जब हमारा ब्रेकअप हुआ है तो हमें कुछ चीज़ें सीखना चाहिए, वो सीख कर हमको आगे बढ़ना चाहिए। लोग सीखने से इनकार कर देते हैं।
कैसे सीख सकते हैं? क्या कोई जर्नलिंग करें, कुछ लिखें, कुछ रिफ्लेक्ट करें अपने रिश्तों में, क्या कोई सोलो ट्रिप पे जाए, क्या कर सकता है, एक्शन क्या ले सकता
हाँ, डेफिनेटली खुद को बैठकर थोड़ा देखने की ज... सर एनालाइज करना होता है, खुद की कमियों को निकालने के लिए थोड़ा ईमानदार भी खुद के साथ बनना होता है, दो चार लोगों से जाके बात भी करनी होती है, और अगर कुछ चीज़ें ऐसी निकल के आ रही कि हाँ मेरे बिहेवियर में ये प्रॉब्लम्स हैं तो उनको ठीक भी किया जाना चाहिए। पर हमारे यहाँ मैंने कहा ना कि एक चीज़ और बड़ी प्रॉब्लम है, वो है हिंदी फिल्मों का जो इफेक्ट है। <laughs> तो हिंदी फिल्मों ने क्या कर दिया है कि accept me as I am, तो इंसान इस बीमारी को लेकर ही घूम रहा है, वो खुद नहीं चेंज होना चाहता, वो ऐसा इंसान ढूंढ रहा है जो मुझे ऐसा ही एक्सेप्ट कर ले।
है?
अब अगर उस ऐसे ही एक्सेप्ट नहीं किया और ब्रेकअप हो गया तो वो दूसरा ऐसा ढूंढ रहा है जो मुझे एक्सेप्ट कर ले, पर मैं नहीं बदलूंगा पर। <laughs> तो हम ये पहली बात तो ये कह किसने दिया कि आप बहुत परफेक्ट हो या आप बहुत अच्छे हो?
राइट।
क्या आप में इतने गट्स है कि आप अपने बॉस को जाकर कह दो कि accept me as I am? क्या आप दुनिया के किसी इंटरव्यू में ऐसा जाके बोलते हो? नहीं, वहाँ आप कॉन्स्टेंटली अपग्रेड करते हो, सीखते हो, वहाँ पे आप लर्न करते रहते हो, क्योंकि वहाँ पर आप मानते हैं कि मुझे और सीखने की ज़रूरत है और मैं और बेहतर हो सकता हूँ। तो relationship में हम बेहतर क्यों नहीं हो सकते? वहाँ पर भी अपग्रेड होना चाहिए, पर वहाँ पर accept me as I am चलता रहता है ज़िंदगी भर। तो वो भी एक प्रॉब्लम है कि वो दस बार रिलेशन ब्रेकअप होंगे और दस बार बनेंगे और इस कभी ख़त्म नहीं होगा।
तो जो इम्पोर्टेंट लेसन्स हैं वो नहीं, वो नोट डाउन नहीं कर रहा, पेन डाउन नहीं कर रहा, बदलाव नहीं ला रहा है, और कई बार वो पूरा ब्लेम सामने वाले पे ही डाल देते हैं, ऐसा भी होता है कई बार।
वो तो सीखना पड़ेंगे। हाँ हाँ, ये भी बिहेवियर होता है, ये भी नेचर है। और अब क्योंकि ये चीज़ें बढ़ रही है तो relationship कोचेज़ या हम जैसे लोगों की ज़रूरत बढ़ गई है। हम लोगों को बिठा के बस यही समझा देते हैं। बीइंग अ कोच हम किसी के लिए जाकर किसी से बात तो करते नहीं। कि अगर कोई कह दे कि मुझे मेरी गर्लफ्रेंड ने ऐसा कह दिया तो मैं तो जाऊंगा नहीं उसके पास बात करने, मैं तो इसे ही बैठा के समझाने वाला हूँ। तो हम लोगों के एटीट्यूड को ही चेंज कर रहे हैं बस, कि उनको जो प्रॉब्लम बड़ी दिख रही है वो थोड़ी उसे छोटी लगने लगे और वो आगे बढ़ सके। तो एटीट्यूड अगर चेंज करना है तो या तो आप मेरी मदद से कर लो या खुद से ही कर लो।
खुद का तो एक ये भी एक है ना कि relationship को तो ऐसा मान लिया हमने कि मतलब ये तो कोई स्किल ही नहीं है। मुझे तो लगता है कि आर्ट और स्किल दोनों है और लर्नेबल है अगर सीखा जाए तो। आ, मैं अभी अपने पिछले पॉडकास्ट में भी ये बात कर रहा था कि आपको तैरना सीखना है तो आप कोचिंग क्लासेस लेते हो, आपको बाइक चलानी है क्लासेस, गाड़ी चलानी है, एरोप्लेन चलाना है। तो जब एक रिश्ता व्हीकल, relationship भी एक व्हीकल ही है जिसे आपको ज़िंदगी भर चलाना है, राइट? तो उसमें क्यों नहीं लर्निंग ली जाए? आपके पास में क्या रेफरेंस है आपके पास में कि आप एक बैचलर थे, आप एक बेटे थे, आप एक बेटी थी, राइट। अब सडन सी आपका एक रोल चेंज हो गया समाज में, आप एक पति पत्नी हो गए, तुम्हें पति बनने का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, उसे पत्नी का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, और अब इन दोनों को साथ में एक नया रिश्ता इवॉल्व करना है, साथ में जीना है चौबीस घंटे, और कोई ट्रेनिंग नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है, कोई एजुकेशन नहीं है, कुछ भी ना इसको बचपन में सिखाया गया। एकमात्र रेफरेंस, जो ट्रू रेफरेंस उसके पास में है, वो है अपने माता पिता का। बाकी तो किसी भी रिश्ते को वो गहराई में जाना ही नहीं है। आपके चाचा चाची ताऊ ताई वो सब तो कुछ समय के लिए आपके जीवन में है, जो हर समय आपके साथ में है वो तो आपके माता पिता हैं। उनका भी रिश्ता आपने कब से देखना चालू किया? जब वो तीस पैंतीस साल के जब हो गए होंगे शायद, जब आपकी समझ बनी तब तक वो तीस बत्तीस के, और आजकल तो लेट शादी करते हैं, लेट बच्चे करते हैं। तो यानी कि जो वो पहले दस साल होते हैं रिश्ते के, जो पहले टेन ईयर्स होते हैं, वो उसका तो कोई अनुभव ही नहीं है किसी भी तरीके से। So what's your take on this, that how important it is to include it in education system, और मे बी बट थोड़ा कम समय से, स्पेशली जब टीनेज में आने लगे तब से ही एक कुछ थोड़ा कंपलसरी एजुकेशन टाइप कुछ होना चाहिए इसके बारे में समझ देने के लिए।
एक चीज़ जो मुझे हमेशा से लगती है वो ये कि जो Emotional Intelligence वाली बात है, क्योंकि इंसान जब relationship में जाता है तो वहाँ पर भी जब प्रॉब्लम्स आती है तो वो सारी सेंटिमेंट से जुड़ी हुई दिक्कतें होती हैं। अब सेंटिमेंट्स को हैंडल करने की अगर काबिलियत ही उस इंसान के अंदर डाल दी जाए तो शायद वो परिस्थितियों को बेहतर टैकल करेगा। ऐसा नहीं होगा कि उसे बुरे लोग नहीं मिलेंगे या ब्रेकअप नहीं होंगे, पर उसकी संभावना बढ़ जाएगी कि वो ज़्यादा अच्छा टैकल करेगा या कुछ बुरा भी हुआ तो उसे कोप अप करके आगे बढ़ जाएगा।
जी।
तो Emotional Intelligence को हमको हमारे एजुकेशन का पार्ट तो बनाना ही चाहिए, क्योंकि आज तक आ, कोई मैंने तो ऐसा कहीं पढ़ा नहीं कि नर्सरी से लगा के यूजी पीजी तक Emotional Intelligence के ऊपर कहीं एक एक पैराग्राफ भी लिखा हुआ है कि ये Emotional Intelligence होता है और इसकी ज़रूरत इसलिए होती है और ये करने से आपकी ज़िंदगी के ये ये डायमेंशन जो है वो सुधर या बिगड़ सकते हैं। ऐसी कभी बात ही नहीं हुई। इनफैक्ट मैंने एमबीए किया है, मैंने मार्केटिंग से भी किया है, एचआर से ड्यूल स्पेशलाइजेशन था। अब एक मार्केटिंग का स्टूडेंट तैयार किया जा रहा है जिस कॉलेज में, वहाँ पर भी आप उसको इमोशनली इंटेलिजेंट नहीं बना रहे, जबकि जबकि उसको जाकर सेल्स करनी है, उसको फेलियर ही टैकल करना है दिन भर, उसको जाके लोगों की ना ही सुननी है। हम उसे ये नहीं सिखा रहे कि जब वो ना सुनोगे और जब आपका जो मोरल डाउन होगा या जब बुरा लगेगा या रिजेक्शन हैंडल नहीं कर पाओगे तो आप आप इमोशनली कितने इंटेलिजेंट हो वो ही चीज़ काम आएगी, ना कि आपकी इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस आपको सिर्फ ये बता सकती है कि यार ये प्रोडक्ट मुझे कैसे पिच करना है इस इंसान के सामने, ये आपकी समझदारी हो सकती है। बट जब वो मना कर देगा तो उस प्रतिक्रिया को कैसे टैकल करना है उसमें इंटेलिजेंस सपोर्ट नहीं करने वाला है। <laughs> और जब दस लोग मना कर देंगे तो ग्यारहवें के पास जाने के लिए भी इंटेलिजेंस काम नहीं आने वाला है।
राइट।
तो Emotional Intelligence को तो हमको किसी भी तरह से हमारे एजुकेशन सिस्टम में एम्बेड करना ही चाहिए। जितना ज़्यादा हम इसको डाल सके उतना होना चाहिए।
तो यहाँ आईक्यू की आपने बात करी कि सिर्फ इंटेलेक्ट से नहीं होगा, तो सबसे हाई आईक्यू वाले दो लोग मुझे दिमाग में आ रहे हैं, एल्बर्ट आइंस्टाइन और स्टीफन हॉकिंग, ठीक है? और दोनों की ही शादी टूटी थी और दूसरी शादी करनी पड़ी थी।
<laughs> बिल्कुल।
और इनफैक्ट आइंस्टाइन का तो इतना आयरनी भी है कि जो नोबेल प्राइज़ का पैसा था उसी से उन्होंने अपनी जो डाइवर्स की एलुमनाई होती है वो पे की थी।
<laughs>
सो, यानी कि आईक्यू से तो आप रिश्ता नहीं चला सकते, ईक्यू तो डेवलप आपको करना ही पड़ेगा।
और इसका सबसे बड़ा उदाहरण तो सर ये है कि पिछले वही दो तीन डिकेड्स में इंसान ज़्यादा स्मार्ट हुआ है, वो ज़्यादा इन्फॉर्म्ड है, उसे दुनिया भर का ज्ञान आया है, उसके पास पूरा ग्लोबल लेवल का एक्सेस है। आज इतने पॉडकास्ट सुन रहे हैं, इंटरनेट है पूरे चौबीस घंटा हमारे हाथ में, हमको सब कुछ पता है। और इन्हीं दो एक दो दो तीन डिकेड्स में ही relationship की क्वालिटी बर्बाद हुई है। इसका मतलब ये है कि इंटेलिजेंस का relationship से लेना देना तो कतई नहीं है। <laughs> अगर ऐसा होता तो हम आज ज़्यादा अच्छे से relationships चला रहे होते।
राइट राइट
और जो वेस्टर्न कंट्रीज़, यूरोपियन कंट्रीज़ वगैरह हैं, वहाँ पर और ज़्यादा लोग पहले से एजुकेटेड हैं और ज़्यादा वो लोग पहले से ग्रूम्ड हैं, तो हमसे और ज़्यादा पहले से वो स्मार्ट रहे हैं, वहाँ पर भी relationship बर्बाद है। यानी कि relationships का और इंटेलिजेंस का कोई लेना देना नहीं है। कई बार मैं अपने इवेंट्स में या लोगों से जब बात कर रहा होता हूँ, कई बार ऐसा भी होता है कि एक कपल के बीच में ऐसा हो जाता है कि एक व्यक्ति काउंसलिंग लेना चाहता है और दूसरा कह रहा है कि यार ये मुझे क्या सिखाएगा, मैं तुम्हारे साथ दस साल से रह रहा हूँ, अब क्या मुझे वो बताएगा कि मुझे तुम्हारे साथ कैसे रहना है।
यस
<laughs> तो उसके बीच में वही ईगो आ रहा है कि मैं तो इतना स्मार्ट और समझदार हूँ कि मुझे आप क्या सिखा दोगे, जबकि यहाँ पे आपकी समझदारी का काम ही नहीं है,
राइट, आपकी इंटेलिजेंस का कोई रोल ही नहीं है यहाँ पे।
इंटेलिजेंस का रोल ही नहीं। नहीं तो फिर आप ये परिस्थिति पैदा ही नहीं होने देते कि आपको मेरे पास आना पड़ता।
राइट, रातों रात नहीं पैदा होती है ये, लंबे समय तक बिल्ट हुई है, आपने बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर किया है।
हाँ बिल्कुल।
कई बार एक पार्टनर है जो कि काउंसलिंग लेना चाहता है, दूसरा नहीं लेना चाहता है। तो और बेसिकली क्या सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आप देखते हैं कि कपल्स आपके पास में लेकर के आते हैं? दो या तीन ऐसी जो बार बार कोई रिपीटिंग पैटर्न है कि जो बार बार आता हो सामने,
ट्रस्ट इश्यूज वाले मामले बहुत ज़्यादा आते हैं और बिहेवियरल इश्यूज, ये दो चीज़ें तो सबसे ज़्यादा आती है कि पर्टिकुलर सामने वाले के चाल चलन में या उसके बिहेवियर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो दूसरे व्यक्ति को लगातार इरिटेट कर रही है या उसे ठीक नहीं लग रही, और उसकी वजह से अब क्योंकि जो बिहेवियरल स्टफ है वो बहुत रिपीटेटिव होता है, वो दिन में दस बार हो रहा होता है, चाहे छोटी सी बात हो, तो वो एक टाइम के बाद बहुत बड़ा बन जाता है।
कोई स्पेसिफिक एग्जांपल बिहेवियर में, जैसे कि?
मतलब कोई भी चीज़ के अगर घर के अंदर ये चीज़ जो है ये इसमें आपको भी हाथ बढ़ाना चाहिए। मान लीजिए उसने यही कह दिया और दूसरा व्यक्ति जो है वो थोड़ा सा उन चीज़ों को लेकर बहुत कैजुअल है कि पड़ा रहने दो यार, ठीक है चलेगा। अब सिर्फ ये इतनी सी बात ही जब रोज़ होने लगती है ना तो वो बड़ी भारी बन जाती है।
हाँ, वो कई बार कि ये चीज़ यहाँ से उठाई तो यहीं रखनी है, कई बार इतने बेसिक चीज़ों पे भी आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं।
हाँ, अब देखिए ये इस इस बात में अगर थोड़ा थोड़ा डेप्थ में जाए तो एक बड़ी मज़े की चीज़ ये है कि पर्सनालिटी टाइप्स होते हैं। आप आप तो खैर जानते ही होंगे कि पर्सनालिटी टाइप्स है तो एक मेलनकोली व्यक्ति है तो वो बहुत ऑर्गेनाइज्ड है, सिस्टमेटिक है, एम्बिशियस है, वो बहुत व्यवस्थित रहना पसंद करता है, थोड़ा इमोशनल है, थोड़ा कूल एंड काम रहना पसंद करता है। यानी कि वो ट्रैवल भी कर रहा है, उसका बैग सिस्टमेटिक अरेंज रहेगा, वो एक दो दिन पहले ही पैकिंग कर लेगा, वो टिकट्स, होटल, ये वो सारी व्यवस्थाएं पहले से कर लेगा। उसे लास्ट मोमेंट पे कुछ भी करना पसंद नहीं है, उसे सब कुछ ऑर्गेनाइज चाहिए। और एक सैंग्विन इंसान है। सैंग्विन जो है ये बहुत अस्त व्यस्त है, ये लास्ट मोमेंट पे सारी चीज़ें ढूंढ रहा है, इसे कुछ पता नहीं होता, इसने एक अपनी कार की चाबी कहाँ रखी है वो भी पाँच मिनट ढूंढता रहेगा। ये ऐसा इंसान होता है। ये अभी बोल रहा है कि मुझे छः महीने में ये चीज़ करनी है और छः दिन बाद ही भूल जाता है कि मैंने ऐसा सोचा भी था छः दिन पहले। बहुत जल्दी किसी का भी दोस्त बन जाता है, बहुत मस्तीखोर होता है, फन लविंग होता है, दिल का बहुत साफ होता है, ऐसा इंसान है। अब पर्सनालिटी के तौर पर आप देखेंगे तो दोनों ही लोग गलत नहीं है, दोनों ही बहुत खूबसूरत लोग हैं, पर अगर इन दोनों की आपस में शादी हो जाए तो इन लोगों की कभी नहीं बनेगी, ये ज़िंदगी भर लड़ते रहेंगे। क्योंकि एक मेलनकोली को पसंद ही नहीं आएगा कि ये व्यक्ति का रहन सहन ही मुझे तो पसंद नहीं है, इसकी चीज़ें ही कभी ठीक है, हम दिन भर घर ही जमाते रहें बस इनका।
राइट,
और उसे ऐसा लग रहा होता है कि यार तुम क्यों इतना टेंशन लेते हो, पड़ा रहना तो यार कर लेंगे, ईजी सब हो जाएगा। वो कह रहा है कि कल सुबह निकलना है तो रात में भी पैकिंग हो सकती है, जो सैंग्विन है। और मेलनकोली कह रहा है कि तुम लास्ट मोमेंट पे क्यों करते हो, ये इस पर झगड़ जाएंगे लोग। तो दो ऐसी पर्सनालिटीज़ जिनके ट्रेट्स नहीं मिलते, जब ये लोग भी साथ में आते हैं तो कई बार झगड़ा होने लगता है। और मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो भारतीय व्यवस्था है उसमें इसको कुंडली बोलते हैं, कुंडली नहीं मिलना, है ना, कि अगर आपने लव मैरिज किया है तो तो आपको ट्रेट्स पता है एक दूसरे के, तो तो ठीक है, you can go with it. But दो लोग जब अरेंज मैरिज कर रहे हैं, उनको एक दूसरे के बारे में कुछ पता नहीं है, तो चलो इनकी इनके स्टार्स और इन एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से देख लेते हैं कि इन, इनका चाल चलन व्यवहार कैसा है, तो वो फिट बैठता है कि नहीं बैठता है। तो जब कह रहे हैं कि कुंडली नहीं मिल रही, मतलब ये लोग इन्हीं चीज़ों पर लड़ेंगे जो मैं बता रहा हूँ, छोटी मोटी चीज़ें। ऐसा नहीं होगा कि किसी का जाके कहीं एक्सीडेंट हो जाएगा। <laughs> तो अब क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें हैं पर वो बड़ा इशू हो जाती है।
राइट।
तो कभी कभी ये होता है कि जब दो लोग आके मेरे सामने भी बैठे होते हैं तो दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से उनके लगता है कि यार दोनों ही गलत नहीं है, क्योंकि एक इंसान के तौर पे दोनों बड़े अच्छे लोग हैं, बट दोनों को एक दूसरे के साथ चल नहीं पाता है। तो ये बिहेवियरल इशू जो है ये बहुत मेजर है।
तो इसमें रोल अडेप्टेबिलिटी का कितना रोल आ जाता है कि the person has to develop an adaptability and flexibility in order to cope up with the personality.
हाँ, जैसे जब मैं कहता हूँ कि कपल एजुकेशन की ज़रूरत बढ़ रही है, तो ये कपल एजुकेशन का हिस्सा है। मैं अपने इवेंट्स में बताता हूँ कि ये पर्सनालिटी टाइप्स क्या क्या होते हैं, इसमें लोग किस तरह से बिहेव करते हैं, ये उनका कोर होता है। तो इंसान थोड़ा बहुत आपके हिसाब से ढल जाएगा पर उसका कोर नहीं बदलेगा, एंड में जाके तो वो सैंग्विन सैंग्विन ही हो जाएगा। तो अगर आपको इतना पता लग जाए कि मैं मेलनकोली पैदा हुआ, इसका मतलब ये नहीं कि पूरी दुनिया वही है, तो आप में एक्सेप्टेंस आ जाएगा। और उसे ये पता लग जाए कि अगर कोई सैंग्विन है तो वो भी यही सोच रहा है कि काश तुम उसके जैसे हो जाते। यहाँ बात सही और गलत की है ही नहीं, बात यह है कि दो अलग पर्सनालिटीज़ हैं जिनको अब साथ में रहना है, तो आपको एक दूसरे को बदलने की जो ख्वाहिश है वो कम कर देनी चाहिए <laughs> और एक दूसरे को उसके तौर तरीकों को अपना लेना चाहिए।
थोड़े बहुत एडजस्टमेंट जो है उसकी गुंजाइश हमेशा होती है और वो होने भी चाहिए। तो भी देखिए ना कितनी छोटी सी चीज़ है जो हम लोग लोगों को सिखाते हैं, पर वो कई बार बड़ा इम्पैक्ट ले आती है उन लोगों की लाइफ में कि हाँ यार ये बात तो पता ही नहीं थी, हमको ऐसा लग रहा था कि इंसान बदल क्यों नहीं सकता, बदल क्यों नहीं सकता, बदल क्यों नहीं सकता। क्योंकि मेलनकोली को तो यही लगेगा ना कि यार हम कुछ गलत थोड़ी कह रहे हैं, इसको व्यवस्थित रहने की ही तो बात कर रहे हैं।
और उसका बिलीफ भी होता है ना अपनी पर्सनालिटी के अराउंड, इंसान को लगता है कि यही सही तरीका है।
हाँ यही सही तरीका है कि व्यवस्थित रहना सबसे अच्छा तरीका होता है, तो वो उसे सिखाने में ही ज़िंदगी निकाल देगा। अगर वो इतना सा, इतनी सी बात जो हमने पिछले दो तीन मिनट में की, वो अगर उसे कोई जाके बता दे तो उसकी ज़िंदगी भर के एफर्ट जो है थोड़े से कम हो जाएंगे, टेंशन कम हो जाएगी।
एक कंपैशन भी डेवलप होता है ना कि आप जब अपने आपसी डिफरेंसेस को एक्सेप्ट कर पाते हैं, so you are more compassionate towards their behaviour.
हाँ, कंपैशनेट भी होते हैं, पेशेंस भी डेवलप होता है। तो जैसा मैंने कहा कि जब हम ज़्यादा सोशलाइज होते हैं और चीज़ों को वैसा ही देखते हैं जैसी वो है, तो हम इमोशनली थोड़ा इंटेलिजेंट भी होते हैं। हम एक ऐसे इंसान के साथ रह रहे हैं जिसका रहन सहन हमको पसंद नहीं है, पर अब क्योंकि वो मेरा हस्बैंड है तो उसके साथ वैसा ही रहना है, और हम ये भी जानते हैं कि ही सैंग्विन, तो हमने चला लिया कि ठीक है, इट्स ओके. तो वहाँ से आप में वो एटीट्यूड डेवलप होता है कि यार लोगों की पर्सनालिटी टाइप्स होती है।
तो ये दो ही टाइप हैं या और भी टाइप हैं?
नहीं सर, ऐसे चार मेजर टाइप होते हैं और फिर कुछ सब टाइप्स होते हैं, ऐसे करके छः सात टाइप्स होते हैं।
तो दो और कौन से हैं जो बाकी के दो हैं?
एक कॉलरिक होता है, एक, एक फ्लैगमेटिक होता है। जैसे आपको कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो बहुत इंट्रोवर्ट, बोलते ही नहीं है, ऐसे जैसे हमारी लैंग्वेज में, इंदौरी लैंग्वेज में कहते हैं घुन्ने से होते हैं, है ना, जिनके बारे में समझ में ही नहीं आती कि इनके दिमाग में चल क्या रहा है।
अच्छा।
हाँ, कुछ लोग होते हैं जिनका नेचर स्केप्टिकल होता है। तो स्केप्टिकल मतलब ऐसा नहीं कि वो आप पे शक कर रहे हैं, पर उनका बिहेवियर ही यही रहता है। उनको अगर आप कह दोगे कि भैया यहाँ से उठ के यहाँ बैठ जाना, क्यों?
<laughs> राइट।
<laughs> ठीक है, अगर उसकी वाइफ उसको बोल देगी कि मैं साड़ी की जगह सूट पहन लूँ क्या, क्यों? तो उसकी वाइफ को लग सकता है कि यार मेरा हस्बैंड जो है वो हमेशा स्केप्टिकल बिहेव करता है, जैसे कि पता नहीं मैं क्या कर दूंगी बाहर जाके, ठीक है, जबकि उसका नेचर है वैसा, वो पैदा ही ऐसे ही हुआ है।
<laughs> राइट, वो मतलब कंपल्सिवनेस है, मतलब कि इसके बाद चॉइस नहीं है।
आज मैं, आज मैं ये ना बना कि ये बना लूँ क्या, क्यों भाई, वो उसका रिएक्शन देने का तरीका ही वही है।
हाँ।
तो ये पर्सनालिटी टाइप्स, इनके बारे में लोग थोड़ा सीख लें तो बहुत ईजी हो सकता है। और ना सिर्फ ये relationship में, पर ये तो हमारी सोशल लाइफ या हमारी प्रोफेशनल लाइफ में भी बहुत हेल्प करता है कि हम लोगों को ज़्यादा अच्छा समझ रहे हैं तो we can build a better team, हम ज़्यादा अच्छे लीडर बन सकते हैं, हम लोगों को ज़्यादा करीबी से जान सकते हैं, तो उनके पैटर्न्स हमको ज़्यादा अच्छे समझ में आएंगे। मेरा कोई एम्प्लॉय है जो मुझे समझ में आ गया कि सैंग्विन है, तो अब मुझे ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वो वही करेगा जो करना है, और वो क्यों कर रहा है वो भी मुझे पता है। तो आ, वो थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी मेरी तरफ से आ जाएगी कि यार अगर ये थोड़ा व्यवस्थित नहीं है तो चला लो, इंसान अच्छा है पर <laughs> काम पूरा करता है, पर इसकी पर्सनालिटी इसको ऐसे ही बना के रखती है।
और जो दूसरा सबसे ज़्यादा आता है ट्रस्ट का, आपने कहा कि ट्रस्ट वाला, trust in what sense, like
trust इस सेंस में कि जैसे जैसे मैंने कहा कि लोगों के पास एक्सपोजर बढ़ रहा है, तो ट्रस्ट इश्यूज इसलिए डेवलप हो रहे हैं क्योंकि हम अपने आसपास रिश्तों को ज़्यादा टूटते हुए देख रहे हैं। दस में से आठ Relationships में ब्रेकअप हो जाते हैं।
तो ब्रेकअप्स की वजह जब लोग जानते हैं तो हाँ वो उससे बात कर रही थी, वो उससे कर रहा था, वो वहाँ पकड़ में आ गया, उसने ऐसा कर दिया, उसने वैसा कर दिया। तो जब ये सब चीज़ें ही हम आसपास देख रहे हैं और यही सब सुन रहे होते हैं तो हमें कभी कभी अपने relationship को लेके भी क्वेश्चन पैदा हो जाता है कि यार अपन भी के अंधेरे में तो नहीं है, ऐसा कुछ अपने साथ भी तो नहीं चल रहा है जो अपने को पता ना हो। तो फिर हम उठ पटांग से क्वेश्चन करना शुरू करते हैं, हम थोड़ा सा उसको वेरीफाई करना चाहते हैं, हम थोड़ा पता लगा लेना चाहते हैं कि हमारा पार्टनर जो है वो वो सही है या कुछ गलत नहीं कर रहा।
तो फ़ोन चेक करना, सोशल मीडिया चेक करना, राइट?
हाँ, ये सब चीज़ें होने लगती है। तो इसकी वजह से पासवर्ड एक्सचेंज करना और ये सब कुछ, तो इसकी वजह से वो इश्यूज़ खड़े होने लगते हैं और वो कई बार बहुत बड़े बन जाते हैं। तो ट्रस्ट इश्यूज़ जो है कुछ बार तो जेन्युइन होते हैं कि सच में सामने वाला गलत कर रहा है, और कई बार वो सिर्फ हमारे दिमाग में होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा। तो ये चीज़ें ऐसी है जो किसी के दिमाग में अगर एक बार घर कर जाए तो उसे मिटाना बहुत, ये एक सिंड्रोम है जिसे हटा पाना बहुत टफ है।
तो क्या स्ट्रेटजीज लोग यूज़ कर लें जो इससे, जो बहुत सारे लोग एक ट्रस्ट इशू से अगर गुजरते हैं और अपने रिश्ते पे या पार्टनर पे बार बार डाउट करते हैं, तो क्या स्ट्रेटजीज वो यूज़ कर सकते हैं टू, एक तो of course they take help of professional help तो वो लें, उसके अलावा और क्या क्या करें कि जिससे पहले तो रिकग्नाइज़ कर सकें कि ये रियल चीज़ है जिसकी वजह से मुझे डाउट आ रहा है रिश्ते पे, या फिर जस्ट मेरी खुद की इनसिक्योरिटी है जो मैं अपने रिश्ते पे प्रोजेक्ट कर रहा हूँ।
इसके भी दो पहलू है। पहला तो ये कि जब भी इंसान कहीं कुछ नया शुरू कर देता है बाहर, तो उसके बिहेवियर में कुछ सर्टेन चेंजेस आते हैं, ठीक है, उसके ड्रेसिंग सेंस में, उसके रहन सहन में, उसके बिहेवियर में, है ना, इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें होती है।
राइट।
कई बार इंसान जब बाहर गलत कर रहा होता है तो अपनी वाइफ से ज़्यादा प्यार करने लग जाता है, वो अपने गिल्ट को कम करने के लिए या उस चीज़ को कंपनसेट करने के लिए ये सब चीज़ें करता है। तो ऐसे कई सारे छोटे मोटे पैटर्न्स हैं जो हम अपने क्लाइंट को बताते हैं कि क्या ऐसी कोई चीज़ें हो रही है या ऐसा कोई बिहेवियर आपने अभी पिछले कुछ टाइम में चेंजेस देखे हैं जो सालों में कभी नहीं था और अब आजकल थोड़ा वो वेल ज़्यादा वेल ग्रूम्ड रहते हैं, ज़्यादा व्यवस्थित रहते हैं, ज़्यादा टाइम से निकलते हैं घर, कभी लेट नहीं होते या ऐसा कुछ भी छोटी छोटी चीज़ें। तो ये एक बात हुई। दूसरा ये कि भरोसे से दुनिया चल रही है तो आपको भी भरोसा करना ही पड़ेगा, अच्छा हो या बुरा हो, क्योंकि एंड में वही आ जाती है सारी चीज़ें कि जिस दिन सच में अगर सामने आके खड़ी हो गई चीज़ें कि हाँ कुछ गलत है, उस दिन हमको जो डिसीजन लेना होगा या जो करना होगा वो हम करेंगे। पर अगर इस थॉट को अगर हम अपने मन में लेके चल रहे हैं और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो हम सच में सब अच्छा होते हुए भी सब कुछ बर्बाद कर लेंगे। तो बस भरोसा रखो ऊपर वाले पे, खुद पे, और चले दो। <laughs>
कहते हैं ना कि I give you my hundred percent trust until you break it,
हाँ बिल्कुल, हाँ यही होता है, क्योंकि इसके अलावा कोई चारा ही नहीं है।
वरना तो doubt will make your relationship very toxic. हर समय वो टॉक्सिसिटी रहेगी, नहीं भी होगा तो ख़राब कर देगी।
हाँ, उससे ओवर थिंकिंग और उससे दुनिया भर के प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं। और जैसे ही आपने इन सब चीज़ों को एक बार, क्योंकि one question is followed by another question, ऐसा तो नहीं कि ऐसा है, फिर उसको फिगर आउट करते करते दूसरा क्वेश्चन, तो अच्छा ये इसलिए तो नहीं जल्दी गए थे, अच्छा ये वैसा तो इसलिए तो नहीं इन्होंने जॉब चेंज करने की बात की थी। ऐसे करते करते इतना ज़्यादा हो जाता है कि आप उस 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 चीज़ को छुपा नहीं सकते कि बस आप ही सोच रहे हो, सामने वाले को पता नहीं लगने, आपके बिहेवियर में सब कुछ आ जाएगा। तो वो वो अच्छी खासी चीज़ जो है वो कॉम्प्लेक्स हो जाएगी, वो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। तो भरोसा तो करना ही पड़ेगा। दैट इज़ द लाइक वही एक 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 अल्टीमेट चीज़ है जो आप कर सकते हो।
So what is the recipe of perfect relationship?
मैंने भी कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था, तो उसमें मैंने ये बोला था कि परफेक्ट relationship कुछ भी नहीं होता है। हर relationship में लड़ाई झगड़े, हर relationship में रोना धोना, नाराज़ होना, मिसकम्युनिकेशन, ये सब होता ही है। ग्लोरियस फेज में नहीं होता है तो बाद में होता है। There is a thing called matured relationship. तो परफेक्ट relationship कुछ नहीं होता, मैच्योर relationship होता है। तो मैच्योर relationship हमारा बन जाए, इस चीज़ पर हमारा फोकस होना चाहिए। परफेक्ट तो कभी बन नहीं सकता।
तो क्या सिम्टम्स है मैच्योर relationship के?
मैच्योर relationship की, जैसे मैंने कहा कि ये जो एजुकेशन है एक दूसरे के बिहेवियर को लेके, एक दूसरे के तौर तरीकों को लेकर, ये सब हम में आ जाए, एक दूसरे को हम थोड़ा ज़्यादा जानने लग जाएँ, ज़्यादा अडेप्टेबल बन जाएँ, थोड़ा कंपेशनेट हो जाए, थोड़ा पेशेंस आ जाए, थोड़े स्पिरिचुअल हो जाए, थोड़े इमोशनली स्ट्रांग हो जाए, ये सब चीज़ें जब हम में होगी तो ज़ाहिर तौर पर हम ज़्यादा अच्छा टैकल करेंगे उस relationship को। क्योंकि आप आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ को उसके वर्स्ट में देख रहे होते हो, जब वो सबसे गंदा दिख रहा होता है। बाहर तो दुनिया के सामने तो वो रेडी शेडी होके जा रहा है, आपके सामने ट्वेंटी फोर सेवन वो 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 जो चाम है वो मेंटेन नहीं कर सकता।
राइट।
तो वहाँ पर तो आपका relationship, वो जो स्पार्क है वो बहुत जल्दी डाइल्यूट होगी। मतलब बाहर अगर आपने किसी लड़की से अफेयर कर लिया या लड़के से कर लिया तो उसे तो आप हमेशा अच्छे से ही देख रहे हो, तो वहाँ पर तो वो स्पार्क ज़्यादा लंबे टाइम चलेगी, बट घर में तो बहुत टफ है। ये भी एजुकेशन है, ये भी पता होना चाहिए। तो अगर relationship में सैचुरेशन और वो आता ही है कि एक टाइम के बाद सैचुरेशन आएगा, बहुत डाइल्यूट हो जाएगा, तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि यार अब वो बात नहीं रही। आपको ये पता होना चाहिए कि ये तो होगा ही और ये कहीं पर भी होगा। तो ये बिल्कुल इस बात के साइन नहीं है कि अब आप दूसरा relationship बना लो या कहीं और जाके कुछ और कर लो। तो मेरे ख्याल से मैच्योर्ड relationship का मतलब यही है कि आपको अपनी ज़रूरतें और ज़रूरी चीज़ों का ख्याल है।
यानी कि हर एक स्टेज पे जैसे जैसे रिश्ता अलग अलग स्टेज से गुजर रहा है, उस स्टेज पे एक्सेप्टेंस ला करके जो अडेप्ट करना है वो अडेप्टेबिलिटी इंसान ले ले।
हाँ, जैसे एक मैं अक्सर मैस्लो का जो हायरार्की है उसकी बात मैं कई बार करता हूँ कि हम लोगों को सबसे पहले वो रोटी कपड़ा मकान वाली बात है कि एक इंसान को सबसे पहले वो चाहिए, जब वो मिल गया तो उसे एक सिक्योरिटी चाहिए, तो वो जॉब ढूंढ रहा है, सब कुछ कर रहा है। जब वो मिल गया तो वो लव एंड बिलोंगिंग वाले सेगमेंट पे आ गया कि उसे कोई उसका प्यार करे, उसकी केयर करे, उसकी चिंता करे, वो चाहिए। जब वो भी हो जाता है, वो शादी कर लेता है, वाइफ है, सब वेल टू डू, सब बढ़िया चल रहा है, फिर वो अपने काम पर फोकस करता है, है ना। फिर वो अगर वाइफ को टाइम कम दे पा रहा है, नहीं दे पा रहा है, तो पारिवारिक व्यवस्था बस ठीक से चलती रहे, इस बात का वो ख्याल रखता है और वो अपने ड्रीम्स को अचीव करने में लगा रहता है, उसे बड़ा घर लेनी है, बड़ी गाड़ी, बच्चों का एजुकेशन, ट्रैवल, ये वो सब कुछ। तो उस टाइम वो अपनी वाइफ को उतना प्यार नहीं करता जितना उसने इनिशियल डेज में किया होगा जब वो वो कर रहा है। और जब वो खूब पैसा भी कमा लेता है, सब कुछ कर लेता है, तो फिर उसे ऐसा लग रहा है कि यार अब मुझे सेल्फ एक्चुअलाइजेशन चाहिए, अब मैं थोड़ा शांत रहना चाहता हूँ, अब मुझे ज़्यादा काम नहीं करना, मुझे रिटायरमेंट चाहिए, अब मैं खुद के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ, मुझे बच्चों के साथ रहना है, मुझे सोशल काम करना है, चैरिटी करनी है, ये सारे काम करना है। तो इस पूरे हायरार्की में एक बात यह है कि जब भी आप ऊपर वाले पायदान पर जाते हैं तो नीचे वाले का इंपॉर्टेंस बहुत ड्रॉप हो जाता है। The moment you upgrade yourself the lower drops itself, अपने आप कम हो जाता है। तो आपकी relationship जब एक व्यक्ति के साथ बन गई और वो वाला आपका एंगल फुलफिल हो गया, तो आप अपने आप को अपग्रेड कर लो, उधर ही मत बैठे रहो जीवन भर। जिंदगी भर प्यार ही ढूंढ रहे हैं कि यार अभी कम हो गया तो अभी बाहर से ले आऊँ, मतलब वो थर्ड वाला जो फेज है उससे फोर्थ और फिफ्थ में जा ही नहीं रहे कि हर चीज़ की एक समय है कि यार ये चीज़ फुलफिल हो गया, लाइफ लाइफ है, बच्चे हैं, वाइफ है, सब कुछ है, तो अभी आगे बढ़ो, अभी आगे के डायमेंशन फुलफिल करना है।
राइट
मैंने देखा है कि पचास पचपन साठ की उम्र में भी लोग relationship के लिए रो रहे हैं, जबकि उम्र के साथ आपकी ज़रूरतें कम होती चली जानी चाहिए और आपको जो ऊपर के पायदान है वहाँ शिफ्ट कर लेना चाहिए। पर पचास पचपन में भी अगर आप relationship के लिए पागल हो रहे हैं, वहाँ पर लड़ झगड़ रहे हैं, तो फिर जीवन जीने के जो डाय जो डायनामिक्स है वो फिर कहीं ना कहीं उसमें प्रॉब्लम है, वो हमने सीखे नहीं।
राइट.
तो आ, मुझे ऐसा लगता है कि relationship वाला अगर आपको एक अच्छा ठीक ठाक पार्टनर मिल गया जो आपकी एक्सपेक्टेशन पे फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट खरा उतर रहा है, तो वो दुनिया का सबसे खूबसूरत इंसान है, उसका हाथ पकड़ लो और आगे बढ़ जाओ। फिर ज़्यादा इन चीज़ों में दिमाग लगाना नहीं चाहिए।
सो एक्सपेक्टेशन का क्या रोल है? कई बार so many expectations we have in our relationships and the biggest issue is that you expect something and that expectation is not met, तो उस समय पे डिसअपॉइंटमेंट आता है। तो how to manage expectations, how to find that कि मेरी एक्सपेक्टेशन राइट है जो पार्टनर से वैलिड एक्सपेक्टेशन है, या मेरी एक्सपेक्टेशन अनरियलिस्टिक और इन इनवैलिड कहीं ना कहीं है, तो ये कैसे मैनेज करे इंसान एक्सपेक्टेशन को?
दरअसल एक्सपेक्टेशन किस ऐसा कहते हैं कि relationship जो है वो एक वीड है, वो एक बीज है तो हम कहीं बो रहे हैं, और एक्सपेक्टेशन जो है वो वीड्स है, वो वो चारा है जो अपने आप उग जाता है। तो ये बिल्कुल वैसा ही है कि किसी किसी खेत के अंदर जो जो चीज़ हम प्रोड्यूस करना चाहते हैं वो भरपूर मात्रा में है, तो फिर वहाँ चारा कितना है मैटर नहीं करता, हम खुश हैं। ठीक है, अगर relationship में relationship अच्छे से प्रॉपरली नर्चर हो रहा है और वो ग्रो कर रहा है तो एक्सपेक्टेशन मैनेजेबल होती है, वो मैनेज की जा सकती है। बट अगर relationship स्टैग्नेंट हो जाए एक जगह जाकर और एक्सपेक्टेशन बढ़ती रहे, वो वो खेत हो जाता है जहाँ पर कल्टीवेट कर दिया जाता है, जिसमें इंतजार नहीं किया जाता कि प्रोडक्शन आएगा और हम इसको निकालेंगे। तो आप एक्सपेक्टेशन relationship में तब बढ़ा सकते हो जब आपकी relationship की क्वालिटी भी इनहेंस हो रही है, वो भी उसमें भी आप नर्चर कर रहे हो या उसकी क्वालिटी पर भी काम हो रहा है। Relationship जाके एक समय पर रुक गया है, अब इसमें कुछ बचा नहीं पोटेंशियल, और एक्सपेक्टेशन हर दिन बढ़ रही है, तो वो एक्सपेक्टेशन किसी भी तरह की है तो वो बुरी ही है।
ये अब हमको समझना चाहिए। हाँ, और जैसे मैं यूजुअली कहता हूँ कि जब भी हम इनिशियल फेज़ में किसी इंसान को मिलते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि best wife in the world, best hubby in the world, ये होता है। तो ऐसा लगता है कि यार मुझे जो जितना चाहिए था ये बिल्कुल उतना ही है, ना थोड़ा ज़्यादा ना थोड़ा कम, सौ परसेंट। और जो जब आपकी Emotional Needs बदलती है तो वो व्यक्ति जो हंड्रेड पे था वो नाइन्टी पे आता है, एटी पे आता है, सेवेंटी, सिक्सटी, फिफ्टी ऐसे आता है, वो ड्रॉप होता है। उस दौरान आपको दूसरे लोग ऐसे मिल जाएंगे जो उस पॉइंट ऑफ टाइम पर हंड्रेड लग रहे होंगे, जो उस समय आपकी इमोशनल नीड, उस नीड को ज़्यादा अच्छा फुलफिल करेंगे आपके हस्बैंड या वाइफ के कंपेयर में। ये होता है लोगों के साथ। तो एज ए एक्सपर्ट मैंने, मैंने एक बात समझी है कि हंड्रेड इज़ अ मिथ, वो सिर्फ उस ग्लोरियस फेज में दिखता है। दरअसल दुनिया में हर relationship फिफ्टी से सेवेंटी में ही है जो चल रहा है। और relationship, अगर आप अपने relationship को फिफ्टी से भी कम रेट कर रहे हो तो फिर शायद वो रिलेशन आपके लिए नहीं है। फिर आप सोच सकते हो वहाँ से कि मुझे यहाँ रहना है या बाहर जाना है। बाहर भी तभी जाना है जब आपका दूसरा ऑप्शन हो, नहीं तो फिर उधर ही रहना है, चाहे वो ट्वेंटी क्यों ना हो। और फिफ्टी से सेवेंटी पर है तो जाहिर है कि वो फिफ्टी पे है, सिक्सटी पे है, तो बाकी जो थर्टी फोर्टी परसेंट एक्सपेक्टेशन तो मीट हो नहीं पा रही है, तो वो तो होगा, बट फिर भी वो relationship बहुत अच्छा है।
हाँ, आई थिंक और कई बार एक दूसरे की पूरक बनना भी ज़रूरी है इसमें। सपोज़ कि हो सकता है कि किसी दिन मैं थर्टी पे हूँ, राइट, तो मेरा पार्टनर सेवेंटी कवर कर ले, और किसी दिन वो अगर सेवेंटी पे है, वो अगर थर्टी पे है, तो मैं शायद अपना सेवेंटी कर लूँ, और जिस दिन दोनों ही नहीं है उस दिन अवॉइड करें।
हाँ डेफिनेटली, जैसा मैंने कहा ना कि Emotional Needs बदलती है इंसान की।
राइट
जैसे एक वाइफ है, एक लेडी है, वो अपने ससुराल में जाती है तो उसे अपनी सासू माँ उतनी अच्छी नहीं लगती, पर जब उसको बच्चा होता है तो वो सासू माँ अच्छी लगने लगती है, क्योंकि वो उसे रख लेती है, उसका ध्यान रख लेती है, वो उसकी केयर कर लेती है, है ना, तो उसका हाथ बढ़ जाता है।
राइट,
तो इमोशनल नीड बदल गई ना, अभी उसकी नीड ये हो गई है कि कोई ऐसा इंसान हो जो उस बच्चे को रखने में मेरी मदद कर दे, तो वहाँ पे सासू माँ अच्छी हो जाती है। तो वही है कि इमोशनल नीड फ्लक्चुएट होती रहती है, इसलिए कोई भी इंसान की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है या कोई भी इंसान अकेला ही काफ़ी है, ये बहुत बड़ा आ, गलती है जो लोग कर देते हैं। उन्हें लगता है कि ये इंसान ही काफ़ी मेरे लिए, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं दुनिया में। नहीं, कई बार आपके इन-लॉज जो है वो भी आपकी इमोशनल नीड बन जाएंगे कि ये है तो अच्छा है। जब आपके हस्बैंड जो है वो अप टू द मार्क नहीं चल रहे और इन-लॉज आपको कहेंगे बेटा ठीक है हम उसको समझा रहे हैं, गधा है वो, तो आपको उन्हीं के साथ बैठ के अच्छा लगेगा। तो Emotional Needs में फ्लक्चुएशन होंगे, तो वो हर दिन कभी आपको सामने वाला अच्छा लग रहा है, कभी कभी आपकी एक्सपेक्टेशन पे नहीं उतर रहा है, but this is the game, ये ऐसा ही चलेगा, ये समझना भी इंपॉर्टेंट है। इसमें बाहर जाके दूसरा इंसान ढूंढना is not a solution.
Awareness ला करके खुद को इवॉल्व करना है, that is very important.
हाँ बिल्कुल।
Nice. So एक हम बात कर रहे थे जब आप एक कंसेप्ट बता रहे थे कि गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड और लवर, क्या कंसेप्ट है ये?
<laughs>
तुमने शायद पेज भी चालू किया था इस पे शुरुआती दिनों में, तो क्या चीज़ है ये?
अब तो कह रहे हैं हाँ, दरअसल मैंने जो उसी कॉलेज टाइम पर जब मुझे ये आइडिया आया था तो उस टाइम पर हमारे इंदौर की कंपनी थी वीटी फीड।
अभी शार्क टैंक पे भी आए थे। हाँ,
हाँ, शार्क टैंक में आए थे। तो जो परवीन सिंगल, जो परवीन भैया हैं, उनसे मैं मिलने गया था। तो वीटी फीड उस समय दुनिया, दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट कंटेंट वेबसाइट थी।
तो उनसे मैं मिलने गया कि मैं ऐसा ऐसा कुछ कर रहा हूँ और उनको मैंने जोश टॉक के इवेंट में देखा था और मैंने रिक्वेस्ट कर लिया था कि मुझे आपका समय मिलेगा क्या एक दो मिनट, क्योंकि खूब सारी किताबें पढ़ता रहता हूँ तो उसमें यह है कि एक्सपर्ट लोगों के साथ दो पाँच मिनट भी मिल जाए तो ले लिया करो, उस चाहे कोई सवाल ना हो तो भी जाके बैठ जाओ। तो उनके पास मैं गया कि मैं ऐसा ऐसा कुछ सोच रहा हूँ तो आप बताइए, मतलब मैं सही जा रहा हूँ या मुझे कोई इनपुट आप देना चाहें। तो उन्होंने कहा था कि अभी से ही सोशल मीडिया चालू कर दो, तो फेसबुक इंस्टाग्राम को टारगेट करो। तो फिर मैंने एक पेज बनाया, तो मुझे लगा कि पेज का टाइटल क्या रखना है। तो उस समय मेरी सोच ये थी कि relationship जब दो लोगों के बीच में होता है तो एक एक कपल वो होता है जो जिनके बीच में सच में प्यार है, और एक कपल वो होता है जिनको गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड चाहिए था।
अच्छा।
तो जिनको सच में प्यार है वो lovers lovers versus G F B F versus lovers, वो टाइटल था उस पेज का। तो बस मैं उसमें मैं ये बताना चाह रहा था कि हर इंसान जो एक कपल बन के घूम रहा है, ज़रूरी नहीं कि वो लवर्स हैं, कुछ लोग गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड भी हैं।
ओके ओके राइट। तो कई बार तो देखा देखी में भी, क्योंकि पीयर प्रेशर में भी तो कई बार तो रिश्ते में आते हैं लोग,
<laughs> ऑब्वियसली आप दुनिया के किसी भी क्लासरूम में जाके एक लड़का या लड़की बैठ, लड़की का मुझे नहीं पता, लड़के का ज़्यादा कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि अगर हम जाके बैठे हैं तो पहले ही दिन चार लड़कियाँ मार्क हो जाएगी, ये सही लग रही है, ये सही है, ये सही है, सही है, है ना। अब इन चार, ये चारों सही लग रही है यार, इसमें से किसी को एक को सेट करना है। तो वहाँ से ही हमारी जो psychology है वो उस डायरेक्शन में हरकत करना शुरू कर देती है। अब उस टाइम पर हम उनकी पर्सनालिटी टाइप या उनके ट्रेट्स को नहीं देख रहे हैं, हमने तो उन, उनको देखा है कि उनकी खूबसूरती कैसी है।
बस एक फिजिकल अट्रैक्शन है, इन्फेचुएशन है बस।
हाँ बिल्कुल, तो हमने बाहर से दिख रही अच्छी लग रही है, अपने लायक है, तो हमने उसको चेज़ करना शुरू कर दिया। अब चेज़ कर रहे हैं, हमने उसको प्रपोज कर दिया, बात बन गई, डेट करना शुरू कर दिया है, गर्लफ्रेंड हो गई है। यहाँ तक प्यार का आता पता नहीं है, बट गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड तो हो गए। और कई बार छः आठ महीना साल भर चला, वो प्यार जो चाह रहे थे वो पनपा नहीं, बट वो relationship जो है वहाँ पर दूसरे इश्यूज आ गए तो ब्रेकअप हो गया। तो वो they were girlfriend boyfriend, they were not lovers.
राइट। तो ये जो आजकल एक और नया टर्म चला है relationship के साथ में सिचुएशनशिप, ठीक है, तो what is your take on this?
हाँ
Is it hygienic for the future of relationships और it is unhygienic practice और what it is?
Sir, एक ऐसा है ना कि एक बिसलरी है, एक बिलसेरी है, मतलब एक ही चीज़ है उसकी डुप्लीकेट कॉपीज बन गई है, है ना। ये थोड़ा वैसा टाइम मुझे लगता है कि सिचुएशनशिप सिर्फ ये कि मान लीजिए मैं आ, मैं मैरिड हूँ और मुझे कोई ऐसी लड़की के साथ relationship बन गया जो अनमैरिड है, तो वो जानती है कि हमारी शादी नहीं हो सकती, तो हमारा रिलेशन तब तक का है जब तक तेरी शादी ना हो।
Right.
या फिर कि हम दोनों ही relationship में है पर हम दोनों जानते हैं कि हमारी मैरिज नहीं हो पाएगी क्योंकि हमारी कम्युनिटीज़ के जो नॉर्म्स है वो मैच नहीं करते और प्रॉब्लम आएगी। तो हमने सोच लिया ठीक है यार, शादी की शादी बात बात की बात में देखी जाएगी, अभी तो साथ में रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये आज होना शुरू हुआ, ये तो बरसों से हो रहा है, बस आज हमने उसको एक नाम दे दिया। हाँ, वो कुछ नया नहीं है।
अच्छा जी,
सिचुएशनशिप ऐसा है कि हाँ, लोगों ने अब मान लीजिए कि दो लोग मैरिड हैं तो उन्होंने कह दिया कि हमारे बीच में relationship रहे तो गा, पर सिर्फ ऐसा इन आवर्स में, उसके अलावा हम नहीं जानते एक दूसरे को।
मतलब एक नया टर्म आ गया है, राइट। एक ले, कई बार एक लेबल मिल जाता है तो इंसान को शायद अपनी गिल्ट को मैनेज करने में आसानी हो जाती है।
एग्जैक्टली, सिर्फ लोगों ने एक ऐसा नाम ढूंढ लिया है जहाँ पर उनके काम आसान हो जाए, जहाँ उनको बस ये ना लगे कि हम कुछ गलत कर रहे हैं, जहाँ पर वो एक ऐसा कहे सिचुएशनशिप में तो दुनिया ही है यार, अपन क्यों नहीं आ सकते।
एक लेबल मिल गया, राइट, तो एक लेबल मिल गया है जिस लेबल को वो डाल सकते हैं, because दो लोग अगर रिश्ते में हैं तो उसका नाम देना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, बस हमने वो नाम दे दिया। हाँ।
जब तक नाम नहीं मिल रहा तब तक there will be guilt associated with it, but once you label it then they will feel comfortable about it.
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, एग्जैक्टली। और फिर वो मान लीजिए गलती से अगर वो एक्सपोज हो गया कि अगर आपके पार्टनर को पता लग गया कि आप ऐसे किसी अफेयर में हैं बाहर, तो आप वहाँ ये कह के शायद उसको समझा देंगे कि यार मैं उसे प्यार नहीं करता, इट्स जस्ट अ सिचुएशनशिप।
<laughs> Right,
<laughs> ठीक है, ये वही है कि हमने अपने आप को इतनी आज़ादी दे दी है कि हम अपनी गलतियों को गलतियाँ भी नहीं समझते।
beautiful. So what is the role of forgiveness in relationship and to what extent forgiveness रहनी चाहिए?
मुझे ऐसा लगता है कि फॉरगिवनेस तो एक ह्यूमन एलिमेंट है जो ना सिर्फ एक relationship में पर वो दुनिया में हर जगह ही होना चाहिए, पर एक एक्सटेंट तक, क्योंकि किसी भी relationship में अगर गलतियाँ हो रही है और अगर आप उसे सहते चले जाएं तो ज़रूरत से ज़्यादा सह लेना भी उस relationship को बहुत बुरा बना देता है। और एक पॉइंट पर आपको ये रियलाइज़ करवा सकता है कि मैंने पहले कोई डिसीजन क्यों नहीं ले लिया, मैंने क्यों इस इंसान को इतना माफ़ कर दिया। जैसे कि कई सारे लोग relationship में जब झगड़ा कर रहे हैं तो वो गाली बक देते हैं, कई सारे लोग थोड़ा आ, हाथ उठा देते हैं या कुछ उल्टी सीधी बात कह देते हैं, मतलब सामने वाले की सेंसिटिविटीज़ का ख्याल नहीं रखते हैं। ठीक है, बट बाद में सॉरी बोल दिया, ये बोल दिया, बोल दिया, आइंदा ये नहीं होना चाहिए, हाँ हाँ ठीक है ठीक है ओके, वो सब कुछ, तो वो बात आगे बढ़ गई। अब अगर हर बार ये होने लगे तो फिर ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो एक पॉइंट पर आपको जाकर थोड़ा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा कि अगर आइंदा ये हुआ तो हम लोग यहाँ से आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि अगर आप उसको सहते चले गए तो आपके लिए बहुत टॉक्सिक होने वाला है। तो एक इंसान मैनिपुलेट हो सकता है इस relationship में। तो आज के ज़माने में हम किसी को ये सलाह तो नहीं दे सकते कि आप ज़िंदगी भर मैनिपुलेट होते रहो। तो सहना या माफ़ कर देना बहुत अच्छी एलिमेंट है, पर एक पॉइंट पे जाकर आपको स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा।
बट साथ में ये भी देखना है कि रिपीट तो नहीं हो रहा सेम पैटर्न।
हाँ, अगर ज़रूरत से ज़्यादा वो चीज़ होने लग जाए, क्योंकि हमारे पास ऐसे भी केसेस आते हैं जहाँ पर वाइफ कह रही है कि मेरे हस्बैंड जो है सॉरी उनके ज़ुबान पे ही होता है, कुछ भी होता है सॉरी गलती हो गई अब नहीं करूँगा, और वो अपने आप को कभी बदल बदलता ही नहीं।
तो कई लोग इस इस तरह का बिहेवियर भी बना लेते हैं कि ऐसा नहीं कि हम गलती मान नहीं रहे, ऐसा नहीं कि मैं सॉरी नहीं बोल रहा हूँ, बस आगे से नहीं करूँगा, और फिर कर लेते हैं, फिर सॉरी बोल देते हैं।
That is taking for granted हो गया वो तो।
तो अब वो ये भी कहने की नहीं रही कि ये इंसान एक्सेप्ट नहीं करता है या फिर ये सॉरी नहीं बोलता है या फिर ये सबमिट नहीं होता है, हाथ जोड़ के ऐसे चरणों में नहीं गिर जाता, वो तो गिर रहा है पर हर बार गिर रहा है।
राइट।
<laughs>
जो कपल्स हैं अभी और किसी कॉन्फ्लिक्ट से गुजर रहे हैं और टॉक्सिसिटी से गुजर रहे हैं, रिश्ता थोड़ा डिक्लाइनिंग फेज़ में है, तो क्या तीन चीज़ों का ख्याल उन्हें रखना चाहिए सबसे ज़्यादा important according to you?
एक तो लोगों के दिमाग में ये चीज़ होनी चाहिए कि कॉमन इंटरेस्ट जो हैं वो थोड़ा एक्सप्लोर किए जा सकते हैं। आमतौर पे जब कई लोगों का थोड़ा डाइल्यूशन होता है या relationship में थोड़ा सा स्पार्क ख़त्म होता है तो हम कहते हैं कि आप कॉमन इंटरेस्ट को थोड़ा एक्सप्लोर करो। नंबर वन, हो सकता है कि वो वेब सीरीज़ वॉच करने को ही लेकर हो जाए, तो कई बार कॉमन इंटरेस्ट आपको ज़्यादा जोड़ कर रखते हैं, वहाँ प्यार की भी ज़रूरत नहीं होती जब कॉमन इंटरेस्ट अच्छे होते हैं, तब भी आप एक दूसरे को नहीं छोड़ना चाहो। दूसरा, मुझे लगता है कि इमोशनल मैच्योरिटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि हम इस बात का ख्याल रखें कि हम कोई आउट ऑफ सेंटिमेंट तो कोई ऐसा डिसीजन नहीं ले रहे जो एक टाइम के बाद हमको ही बुरा लग जाए या फिर शायद वो हमारी नासमझी की वजह से हो रहा है। तो इमोशनली अगर हम इमेच्योर बिहेव कर रहे हैं या इस तरह की कोई चीज़ हो रही है तो वहाँ पर भी खुद को देख के थोड़ा ठीक करने की ज़रूरत है। और तीसरा कि किसी भी relationship में सेक्रीफाइसेस और इनकन्वीनियंस होता है, तो ये मान लेना कि इस relationship में तो दिक्कत ही है, इस बात में कोई वादा नहीं है, क्योंकि दिक्कतें तो होती ही है, Relationships इनकन्वीनियंस और सेक्रीफाइसेस के साथ ही आते हैं। तो अगर आज आपको सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है या इनकन्वीनियंस आ रहा है तो that's a part of game, वो कहीं पर भी आएगा। तो अगर वैसा भी कुछ हो रहा है तो एक हद तक आपको उसको मैनेज करना चाहिए। तो क्योंकि इसमें मैं कुछ भी लव, केयर, अंडरस्टैंडिंग ये सब नहीं बोलने वाला हूँ, क्योंकि वो सब हो चुका होता है, वो सब ख़त्म है।
राइट. <laughs> Right.
ज़्यादा मैच्योरिटी और ज़्यादा समझ की ज़रूरत है।
Lovely. So Vikas, it was very insightful. So let's move to the rapid fire now. So now we will be firing some rapid things to you. So let's go for it. Free time में Netflix or reading a book?
Reading sir always,
Singing in the shower or guitar in front of air?
ना ना singing always, <laughs>
Morning meditation or evening dance party?
morning meditation,
Affirmation or journaling?
journaling,
Walking in nature or skipping like a carefree child?
walking in nature,
Romantic dinner or adventures outside door?
adventures outside,
Long walks on the beach or cozy movie nights at home?
movie nights,
A surprise gift, expensive gift, or heartfelt handwritten letters?
letters of course.
So what is your favorite technique for helping couples improve their emotional connection?
Common interest is a way to go always.
What is the funniest relationship advice you have ever heard that made you do a double take?
मेरे ख्याल से ऐसा हुआ है कि <laughs> मैं सर दोनों को ही बराबर प्यार करता हूँ। इस टाइप की चीज़ मेरे पास आई जो थोड़ी मुझे वियर्ड लगी।
<laughs> दोनों को बराबर।
और हाँ, और मैं दोनों को नहीं छोड़ सकता और मैंने कहा कि ठीक है दोनों को चलाओ।
कुछ लोग कर रहे भी हैं यूट्यूब पे आजकल, में कुछ वीडियो आते हैं, कुछ आई थिंक कोई यूट्यूबर्स है जो दो दो के साथ में रह रहा है एक्चुअली।
<laughs>
सो Emotional Intelligence को लेकर के क्या सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन लगता है कि लोगों में है?
उम्र के साथ सीख जाएगा।
कोई डीएम पे सबसे ज़्यादा फनी किसी ने कुछ सवाल पूछा हो इंस्टाग्राम पे?
ऐसे तो कई सारे लड़कियों की उल्टे सीधे क्वेश्चन आते रहते हैं या कुछ कुछ पूछती रहती है, पर मतलब ऐसा कि सर अभी भी कोई चांस है कि शादी हो गई फिर भी? <laughs> अभी शादी हो गई फिर भी कोई चांस है क्या?
<laughs> लवली। सोलो ट्रैवलिंग और travelling with family?
Travelling with the family.
Any book that you would like to recommend on relationship?
Five love language.
And one last advice that you would like to give people who are in love and who want to continue the relation to be in glorious phase.
मैं चाहूँगा कि कपल एजुकेशन को लेते रहिए और ज़िंदगी भर नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करते रहिए। There is a lot you can do with one single person. तो दुनिया भर की चीज़ें यहाँ वहाँ ढूंढने से अच्छा एक ही इंसान के अंदर खूब सारी चीज़ें हम ढूंढ लें और उसके साथ खुश रहें।